असत्रतियो ध्यायाह नारध उवाच ज्ञान यग्यं करिश्याम शुकशात्र कथो ज्वलं भक्ति ज्ञान विनागानां स्थापनार्थं प्रयत्नतह कुत्रकार्यो मयाय यग्यस्त्तलं तद्वाच्यतं महिमाशुक शात्रस्य वक्तव्यो बेद पारगई कियद्भिर्दिव सैश्राव्या श्रीमध भागवती कथा कोविदिष्टत्रकर्तव्यो ममेद अंग्रुवतामितह कुमारा उच हो श्णुनार्थ वक्ष्यामो विनम्राय विवेतिने गंगाद्वार समी पेतु तटमानन्द नामकं नाना रुषिगणैर जुष्टं देवसित्त निशितं नाना तरुलता कीर्णं नवको मलवालुकं रम्यमेकांत देशस्तं हेमपज्मसु सौरभं यत्समी पस्त जीवानाम वैरंचे इतसिनस्थितं ज्ञान यज्ञस्त्वया तत्रकर्तव्यो यक्प्रयत्नतह अपूर्वरसरूपाच कथा तत्रभविष्यति पुरस्थम निर्वलंचैवजराजीर्ण कलेवरं तद्वयंच पुरस्कृत्यबक्ति तत्रागमिष्यति यत्रभागव दिवार्ता तत्रभक्त्यादिकं ब्रजेद। कथा शब्दं समाकर्य तत्रिकं तरुनायति प्रायति उँँ नारजी की जहावें बक्ति जणान और वैराग्यने स्थापित करवाने माटे प्रयतन पुर्वक शुक्देव जीना कहेल बागवत शास्तने कतात द्वारा उज्वण जणान यग्ने करीश आयग्ने मने महरी क्या करवो जोए आपेने माटे कोई स्थान बतावो आप लोक बेदना पार ने जानना रशो एले कि बेदने जानना रशो आथी मने एशुक शास्तन शास्तन माईमा संब्ढावो एपन बतावो कि शिवात द्वागवत निकाखा केटला लिवसमा संब्ढावी जोए अने संब्ढवानो विद्धिशो शे सनकादी बोल्या नारजी आप महान विनेत शो औने विवेकी शो संब्ढो हुम हमे आपने ते वात बतावो शो अमें बतावी ये शिए हरिद्वारनी पास है आनंद नामनो एक घाट शे त्या अने गुरुषियो रहे छे त्या देवता अने सिद्धलोको पण एननो सेवन करे छे अने एक प्रकार नव्रुक्षो अने लतावने कारणे ही बहु सगन छे अने त्याम सुन्दर कोमण नविन रेती विछाये ली छे घाट कणो सुरम्य अने इकांत प्रदेशना छे त्या सर्व समय सोनेरी कमणोंने सुगंधा व्या करे छे त्याम आप कोई प्रकार न वेशेश प्रयतना वगरश ग्णान यगनोर आरंब करो इस थानों पर कथामा अप्पूर वरसलो पुदै थर्षे बक्ति पन आपनी आखोनी सामेश निर्बळ अने जरा जिर्ण अवस्थामा पड़िला ग्णान अने वैराग्यने साथे लईने त्यां आवी पहुंच छे कथा शरू करो भक्ति देवी ग्णान अने वैराग्यने लईने आवी जर्षे कारण के जिहां पन शिवत भागवत ने कथा थाई छे त्यां भक्ति आधी आधी एले गिन्याने ने वैराग्य साथे भक्ति पोतानी चाते पहुंची जाई छे त्यां कानों मां कथानों शब्द पडवा थी आत्रोणे तरुण थाई जश्रे आगलवाईंची यह सूत उवाच एव मुक्त्वा कुमारास्ते नारदेन समंततह गंगा तटं समाजद्मु कथा पानाय सत्वराह यदा यातास तटं तेतु तदा कोला हलोप्य भूत भूर्लोके देवलोके चप ब्रह्मलोके तथैवचं श्री भागवत पियुषपानाय रसलंपताह दावंतो प्याय युसर्वे प्रतमंगेज वैष्णवाह भुगुर्वशिष्टस्यवनष्च गौतमह मेधाति तिर्देवला देवरातव रामस्त थागाजि सुतस्त शाकलह मुरुकंड पुत्रा थैजपिपला दाहा योगेश्वरव व्यास पराशरव चग छाया सुकोजा जली जन्नु मुख्याह सर्वेप्यमी मुनिगणा सह पुत्रशिष्याह स्वस्त्री बिराय युरति प्रणये नयुक्ताह पेदांता निका वेधास्चा अंत्रास्तंत्रास्समूर्थेयाह पुराणा निशससात्रानिटता यहों गंगाज्यासरि तस्तत्रपुष्स्करदिसरावसिप्य। शित्तानिच दिशस्तर्वा दंडकादिवनामिच नाःदयोय युस्तत्रदेवकंतर्वदानवाह गुरुत्वात्त्रनायांतां गुरुगुस्संबोध्यचानयत देख्षितानारदेनात दत्तमासनमुत्तमं कुमारा वन्धिता सर्वैनिशे दुग्रस्णतक्पराह वैश्णवास्च विरक्ताषण्यासिनोब्रमचारिनह मुखपागे शितास्तेच तदग्रेनारदस्थितह एकफागे रुषिगनास्त दजन्यत्रदिववकंत्सः बे ihanपनिषदो नयत्रतीर्थान्यत्रस्त्रियो चूर्ण लाचा प्रसुना नाम निक्षे पस्सु महान भूत मिमाना निसमा रुप्यक यंदो देवनायका हा कल्पव रुप्षप प्रसुना इस्तान सर्वाप सत्रसमा किरन्न सोता जी कहें चाप्रकारे कहिने नारजी ने साथ है सनकादी पन श्रिवत भागवत ने कथाना अमरुत नो प्रान करवाने माटे बदानी साथे गंगाना किनारों पर चाले आव्या जे समय ए लोको किनारे पहुंचया त्यारे भू लोक, देव लोक अने ब्रह्म लोक बद्धे जे गया कथानों तो जाने शोर मजी गयों जे जे बगवत कथाना रसे क्विश्न भगवत हतां ए वद्धे जे श्रिवत भागवत अम्रुत नों पान करवाने माटे साथी आगर दोडी दोडी ने आवी गया भुगु, वसिष्ठ, च्यवन, गौतम, मेतातिथी, देवल, देवरात, परशुराम, विश्वामित्र, शाकल, मारकंडय, दत्तात्रिय, पिपलाद, योगेश्वर व्यास, अने पराशर, छायाशुक, जाजली, अने जन्रुआदी सव बतना, मुख्य, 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 मुणी गणव, पत्पतना, पुत्रो, शिष्यों, अने स्त्रियों साथे, बहुत प्रेम थी तियाँ अभी गया विद, बेदान्तेलर उपनिश द, मंत्र, तंत्र, सत्तर पुरान के अधरव पुरान पगमेशी होँसे अष्रादर Şe Pूरान पटशी सत्तर पुरान पणावेवेजयिया अने अधरव पुराम पाकी होँसे छिए शास्त्रों एटील सांख्य योग नें आप एगया सांख्य योग पचिई ज्ञाय काश रिमाउसा ने पुटतर रिमाउसा उत्थू शे वेद्था से टायाएचि छा शास्त्रों मुर्ति मांते नोगरी गया थेव शांब्र अबाट शो करिया करते हैं जेलों क्यों नहीं है तो in दो नहीं होने जाना आवे जो चुनों बेपाज वार फोन करें, जेर आऊजो ने आवे कही नि, माने तो कुर्षी जोईशी, कुर्षी आपेशो, वेरो जतारे जो, बचे पाणी पीवा जोईशी, पाणी आपेश। इवा हदा, तो मार्जी पुरुखु वागेर, एमने जाईने, समझाई भुजावी न लईया वेया, त्यारे कथा संभड़ा वाने वाटे, दीक्षित थाईने, श्रेकृष्ण परायन, सनकादी, नारजी ना आपेला, श्रेश्ठ आसनों पर विराज बान थया, ए समय बद् नारजी मुक्या श्रोता है, एना अधारे कथा चाले, एक तरफ रुषिगोन, एक तरफ देवता हो, एक बाजी बेद अपरी शगो, और एक बाजी तीर था बेठा, और बीजी बाजी बाजी श्त्रियो बेठी, आम युँना आगेवाद जैने जैंखार मंदर में पैसी ज सूजो ये, एस हमाए बधी तरफ जै जैकार, नमस्कार ने, चंको नो कब्दत अवाला जो, जै हो, जै हो, जै हो, जै हो, कोल्कुए देव स्रेश्टर तो भीवानों पर चड़ी ने, त्याम बैठेला बध्या लोकोँ पर कल्प भुख्षना पुष्पोनी पृस्त्री करवा लागी गया, आगरवाश्या, शूत उवाच, एयाम देश्वेक, चित्तेश, श्रीमत भागवत अस्या, नारदाय महात्मने कुमारा उचुभू अततेवर्न्यतेश्माभिर्महिमाशुक शात्रजह यस्या श्रवन मात्रेन मुक्ति करतले सिता सदासेप्या सदासेप्या श्रेमत भागवती कथा यस्या श्रवन मात्रेन हरिश्षिक्तम समाश्डेत ग्रंतोस्तादश साहस्त्रो द्वादश शकंदसं मितह परेक्षिछुक संवादश्ण भागवतम्चतत तावत् संसार चक।ष्मिन ब्रमते जनान तक्पुमान यावत कर्ण गतानास्ति शुक शात्र पथाप्षणं किंश्रु तैर्बहु विश्चात्रै पुरान इश्च प्रमा वही ही एकं भागवतं शात्रं मुक्ति दाने नगर्जति कथा भागवत अस्यापि नित्यं बवतियत कुहे तत्रुहंती थरूपं हिवसतां पापनाशनं अश्वमेद सहस्वानि वाजपे यशतानिच शुक शात्र कतां याश्च कलां नारहंति शुरशी तावत पापा निगेदे स्मिन्य संधिया बोगनाः नावन श्रुय देत अध्यक श्रेमत भागवतं नरेहि नगंगान श्रुप्ष्करम नप्रयागकं शुक शाष्रकतायाष्च पलेन समताम नेत श्लोकार्थं श्लोकपादं वानिध्यं भागवतोद्पवं पथस्वस्वाखे नईवयदिच्सिपरांगतिं वेधादिर वेधमाताच पारुषं सूक्तमेवच ट्रै भागवतं चैवध्व शाक्षर एवच द्वादशात्मा प्रयागश्च कालस्तमवत्तरात्मकह ब्राम्नाश्चाव निहोत्रम्च सुरविर्द्वादशीत था तुलसीच वसंतष्च पुरुषोत्तम एवच एते शांतत्वतप्राग्ने नप्रुथतप्वाव इश्यते यश्च भागवतं शात्रम वाच एधर्थतो निशंग जन्मक रोटिष्टम पापं नश्यते नात्रसंशव नहां अवे अमें आपने आप भागवश शास्त्रों महीमा संभलाविये चे एना श्रवन मात्र फी मुक्ति हात मावी जाए शे श्रिवद भागवश नी कथानों सदा सर्वदा सेवन अने आस्वादन करों जो ये अटले मात्र सामपढ़िये के बोल ये नहीं पर एना स्वाद ले जो ये एना श्रवन मात्र फी श्री हरी त्रदै मावी नी विराजी जाए छे आ ग्रंथमा अटा हज्जा श्लोक छे बार सकंध शे अने श्री शुकदेव जी आनी राजा परिक्षतनों समवाद छे आप आप भागवश शास्त्र ध्यान आपिने सामपढ़ों आ जीव त् अग्नियान वशात असमसार चक्रवां प्रटके शे जाजुदी शन बर माटे पन एना कानों मा आश्रोक देव जी माराजना शास्त्र ने कता नथी पड़ी बोगवश शास्त्रों आनी पुराणों सांबढ़वानों सोल आप शे एतो व्यार्तनों ब्रह्म बतार नाराज मुक्ति आप्पा माटे तो एक मात्र भागवश शास्त्र गर जना करी रहों चे मुक्ति दाने न गर जती जे घरमा नित्य प्रतिशिमत भागवदी कता थाए छे एक घर तीर तरुप थाई जाए छे अने जे लोको एक घरमा रहे छे ए बद्धाना पापों नार्ष थाई जाए छे हजार अशमेत अने शेकड़ो वाजय पे यग्या आशुकर शास्त्र नी कतानो सोल्म आउश पड नाती थाई शकता है तपोधनो ज्यासुदी लोको सारी पेठे शिमत भागवदी शवण नाती करता त्यासुदी एमना शरीर मा पापों निवास करे छे फड़नी अन्मुखती जे श्रीमत भागवद ना अड़ता रत्वा पाश लोकोनो पन निद्य नियम्बरत पाठ करो अमकार गयतरी पुरुश्य सोपतत्रने वे श्रीमत भागवद ओम नमो भगवते वासुदेवाय आज वादाश आप्शार मंत्र बार मुरुत्यो वाला सूर्य भ प्रयाग सम्व सरुप काल ब्राम्मन अग्निहोत्र गायद वाध शिती थी तुरसी वसंतरुत्वाने भगवान पुर्षत्तम आज सर्वमा बुद्धिमान लोको वास्तविक्रितें कोई अंतर मानता न थिया वदू एक अच्छे ब्राम्नीड अच्छे पुर्ष्त अहरर श्ता ह Mississippi चाहित कीति अच्छे अच्छे की अच्छे कि अच्छे की अच्छे के अच्छे की सब्स्तुर। अने पशी अर्थ पण वांशता है अर्थ साथे मुड़ पाट करता है एना करोड़ जन्मोन पाप नस्ट सही जाईशे माचरा पन संदे ही न थी आड़त रिष्ति श्लोग में ची एग श्लोकार्धं श्लोकपादं वापठेग्भागवतं चयह नित्यं पुन्यम वापनो तिराज सुयाश्वमेदयोह। उक्तं भागवतं नित्यं पुरतं चहरिचिंतनं तुलसी पोषणं चयवदेनू नाम सेवनं समं अंतकाने तुये नईवश्रूयते शुकषास्रवाग। पृत्यात अस्यववैकुण्थं गोविंदो पिप्रयक्षते हेम सेवयतं चयतत्वष्ण वायददातिचं कृष्णेन सहसायज्यं सपुमान्दपतेत्रुवं आजन्वमात्रमपिये नशठेनकेंचितं चित्तं विथालयुकषास्रकथान पीतां चांदालवज्यकरवद्पततेननीतं मिठ्यास्वजन्वजननीजनि दुखः भाजां जीवच्चवो निकदितस्कतु पापकर्मां ये नश्रतं शुककथावचनं यकिंचितं धिक्तं नरंपशुसमं भुविपार रूपं एवं वदंति दिविदेव समाज बुख्या दुर्लभायवकतालोके श्रीमत भागवतोत्मां कोटि जन्मसमत्थेन कुण्ने नईवतु लभ्यतेन थेना योगनितेथी मश्रोताव्यासा प्रयत्नतः धिनानानियम्हुनास्ति श्वदाश्र्भदाश्र्वा नमतं अशक्यत्वात् कल अबोध्यो विशे शोत्र शुकाग्नया् मनो वृत्य यस्चाईवन्यमा चरणम्तः देख्षा कर्तुम अशक्यत्वात् सप्ता हश्यानम्तं श्रत्तात अश्रवने नित्यम् माभेतावत्यत्पलं तत्पलं शुकदेवेन सप्तां अश्रवने कृतं मनसश्चा जयाद्रोगात्वुम्सां चैवायुश हक्षयादप कलेव्दोष बहुत्वाच्य सप्तां अश्रवनम्मतं यथ फलमनासित अपसान योगे न समाधिना अनायासे नतत्सरवं सप्ता हश्रवने लभेत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत् जे पुरुष नित्य प्रदी भागवाद नो अड़ु एटले अत्वा पाप भागवाद नो श्लोपण आजे शे एजे राजसुय और अश्वे ध्यग्णु नो खोड माले शे नित्य भागवाद नो पाट करवो भगवान नो चिंतन करवो तुरसीने सीजवी और गाईने स आख सरखी छे नित्य भागवाद नो पाट करवो ओके जे पुरुष अन्त समय मा श्रीवत भागवाद नो वाके साम्बले लेशे ना पर प्रसम्न ने भागवाद ने बाईकुंध दाम आपी दे छे जे पुरुष आने सोनाना सिम्हासनु पर राखी ने विश्णु ना गवतियो से अवस्य भगवान लों सायुच्य प्राप्त करें जे दुष्टे कोताना आखावślय आम सोु टुतियों निंदा बरा मारे बर्ण एटले जाने जेनू विधय जे विधान करवां जेने सुति कराम आवे अने जन्नो निशेत करवोशे निन्दा करामावे तो आन्न करवो जो एडला मटे जे दुष्ट पोताना पूर आजुष्यमा चित्तने एकादर करीने श्रीमाद भागवात लामुलोत नो थोड़ो कुल रसासवाद नथी करतो एड़े तो पोताना आखो जन्नम चंडाल अने कदेडानी जे व्यार थाज बगाड़े ओछे एड़े तो पोतानी माताने प्रसावनी पीडाक महँचाडवाने माटेश उत्पद न थरो छे एड़े आजन्नमानू बेजू कोई फड़ ना थी जेड़े आशुक शास्त्रणों फोड़ा प्रणवाचन सांबला न थी एड़े पापात्मा तो जीवतो हवाचता पन मड़दा समान अच्छे प्रत्वीने बारस्वरूप एड़े पशुतुले मलुष्यने दिक्कार छे एव स्वर्ग लोखवा देवतों मा प्रतानिवा इंद्रादी कहे शे इंद्र वगरे कहे शे के पशोम आ मानसमा तो पशुल छे संसालनों शिवत भागवद नी कथा मलवी अवश्य कटिन छे जारे कर लोजन्मों ना पुन्य थाई शे त्यारे शिवत भागवद नी प्राप्ति थाई शे नारत जीप आप बहु बुद्धी मान और योग निदी शो आप प्रायतन पुर्वक कथा मुश्रवन करो एने सांपडवाने माटने वीवस ओनो कोई नियम न थी वागवक ने कना वह प्राप्ति सत्या मुखक नवाब कर다면 करते वागवद जो सब्ता होनो भीति भागवत देले सब्ता एक्वेस्टन आपड़ा मन माँ छे के भागवत हम्मेश आठ फड़ियानु छोई आगवली बे मिना नुँ भागवत के अन्ने भागवत देले तो लोंगरे माराज आए ले भागवत देले बुड भागवत श्लोको छे यह में पन दुनिया माँ खवर आथ नाए ले भागवत में केटली बार्मा आए ले बागवत देले इतले अन्ने यह डंगरे माराज नु गवरोषे यह बागवत देले डंगरे माराज एवू बनी गवचे समेकरण ने यह महान आता से पर नंतो भागवत मुड घ्रणत चे पुष्णोको वाळो पुष्ट्या नथी मांटे आपने यो मानियोके साथ निवस्नो करवो जो ये तले लखे शे कल्योग मा एवु थावु कठण जे के साचो बोल्जे आने ब्रह्मचर्य पालान पुर्वग भापदनों श्रवण करे आथे शुक्देवजी माराजे सप्तावन विती बतावे शे ये समझे लेवो जो ये कल्योग मा बहु दिवस वसोती चित्तने व्रुत्यों निवश्मा राकवे नियावम मा बंधाई नेरेवु अने कोई पवित्रकार्यान वाटे दिख्षित रेवु कठण शे आथे 17 श्रवन नी विती बतावी शे पूर्वक्ति श्रवन दर्म्यां टीं विजी बतावशे ए विजी बद्दभ बे मेना दर्म्यां थो। महान पूरु शोचिए बेदान रज्यान करना रा अने अने गंभिर साथ अकोचिए एने आपणे एमने सब्तार माटे जी कई होए ए बे महीना में तो करेश शक्ये पशी बे महीना पजी छुट जे करवा अनि पड़ बे महीना सुझे आपणे एक करेचे प्रकारे करवानों कंभिर प्रयादन रागे शक्ये श्रद्धा पूर्वघ प्यारैमाँ श्रवण करवाथी अथ्वा महा महीनामाँ श्रवण करवाथी जे फड़ थाईचे एश फड़ शुब्देवजी महराजे सब्ता स्रवणा निविधारित कर्यों छे मन ना असंयम, रोगों नी अगिकता अने आयुष्य ने अलपताने काराणे तथा कड़ युग मा अनेक दोशों नी संभावनाने लिधेज सपता श्रवण नो विधाल करामा आपजों छे जी फड तब योग ने संभावची थी पर क्राप्त नाथी थे श्रप्तु ए सरवां गरोपती सपता हश्रवण ती सहजनाय मलि जाई शे सबता हश्रवन यद्ने करता महान शे, व्रत करता महान शे, तब करता चड़ियातों शे, पीरत स्थेवन करता तो हम्मेशन चड़ियातों शेश, योगती वधारे शे, एटले सुधी के ध्यान अनि घ्न्यान ती माँ विशेश शे, अरे एनि विशेश दानू केटनू वर्लन करिया। इस हो थी महांधी पन महांशे। अलबावाजियो। पदं गंतु मुद्यतह। एकादशं परिषृत्य। पृत्व वात्यम अब्रवेद। उद्धव अवाच। वांतु यास्यसि गोविंद बक्तकार्यं विधायच। मच्चित्ते महती चिंता ताह्षुत्वा सुखमावः। आगतोयं कनिर्गोरो भविष्यंति पुनः खलाह। तत्संगे नईवसंतो पिगमिष्यंत्यु प्रताम्यद। प्रदा भारवती भूमिर्गोरूपेयं कमाश्रयेद। अन्योन दृष्यते त्राता द्वत्त कमललो चन। अतसत्सुदयां पृत्वा बक्त वत्सलमाव्रज। बक्ता थम्सगुणो जातो निराकारो पिचिन्मयः। पद्वियोगे नते बक्ता कथम्स्थास्यंति भूतले निर्गुणो पासने कस्तमतह किंचित्विचारय। इत्युद्धवच शुद्वा प्रभासे चिंत यत्तरिह। बक्ता वलंबनार्थायकिंबिधेयं मये तिचर्म्स्वकेयं यद्भवत्ते जस्तच भागवते दधात। तिरोधाय प्रविष्टोयं श्रीमध्भागवतारणवं तेने यव्वां बैमुर्ति प्रत्यक्षावर्तते हरेहिं सेवनाच्चवनात्पाथादर्शनात्पापनाशिने सक्ता अश्रवणं तेन सर्वेभ्योप्यधिकंकृतं। सादनानितिरस्कृत्यकलवतर्मोयमीरितः दुखदारित्यदावर्वाध्य पापप्रक्षालनायम् अक्रोध जयार्थामिकलवतर्मोयमीरितः अन्यता वईष्णरीमाया दिवैरपिसुदुस्यजां। कथम्त्याज्यां पवेटों बिश सप्ता हो तक प्रकिर्थिता हो। शाउनक जी पूछे सुत जी आता आपे बुवाश्टरनी वाद कहीं। अवश्या भागवत पुराण योगवेत्ता ब्रभ्मा जीये पन आधीकाराण श्री नार्यन निरुपन करेशे। परन्तु ए मोक्षरी प्राप्तिमा जण्यान वगेरे बत्ना साधनों तिरसकार करीने आयोगमा एमना थी पन बतारेशे। सुत जी खाहे शाउनक जी त्यारे बगवाश्री कृष्ण आप पुरत्वेने छोडीने कया पताने नित्यधमना जाबाल लागया। त्यारे एमना मुखारवेंद थी एकादश संधनों गिन्यानों पदेश सांबलीने उद्धावजी ए पुष्य। उद्धावजी बोध्या हे गोविंद हवे तो आप पताना भप्तोनु कारिय करीने परमधमा पधारवाई चोशो। परन्तु मारा मन में एक मोटी चिन्ता शें। ए सांबलीने आप मने शांत करो। हवे आप हवे गोर कलीकाल आगत समझे। आति संसार मा वळी अनेक दुष्टो प्रकट थशें। एमना संसर्गती बधा जारे अनेक सत्पुरुषपन उग्र प्रकुती ना थाई जर्शें। तेहरे एमना भारती दबाईने आप गो रूपीनी प्रुत्वी कोना शर्ण मा जर्शें। एक कमल नयन मने तो आपने छोडीने एनी रख्षा करनारा विजो कोई देखातो जना थी। आथि एए बग्त वसल आप साधू पर कृपा करीने हाई थी न जर्शो। एए बग्वान आपे निराकार औने चिन्दमात्र आपछो तेथी भक्तो ने माटेश तो आज सबुन रूप धारन करेऊ छे। पसी भला आपना वियोग थाए तो भक्त प्रुत्वी पर केविर दरही शक्षे। निर्गुन पासनामा तो बहुँ कश्ट छे। आथी कईक बिजो विचार करो। प्रभास अक्षेत्र मा उद्धव जीए आब अचरो का है साम्पणी दिर भग्वान विचार बार लागया के भक्तो ना अवलंबन अप्पा माटें मारी श्रीवी वस्ता करवी जीए आधी एनु सेवन श्रवन पठन अत्वा दर्शन ती पण मनुष्यना बद्धा पापो नश्टत आई जाए छे। आधी एनु सब्ता हश्रावन सावती उत्तम मानवामा आव्यों शे अने कडियुग मातो अन्य सर्व साधानो शोडी ने आश प्रधान धर्मा शें केवामा आव्यों शे। कलीकाण मा ए एवो धर्मा शें जे दुखर, दारीद्यव, दुर्भाग्य आने पापो नी सफाई करी नाखे शें तेता कामा क्रोधा जिशत्रों पर विजै प्राप्त करावे शें। अन्य था भगवान नी आमाया थी पीछो छोडावानो लेवताओ माटे पण कठाण शे। मनुष्य तो छोडी सकेश केवी रिते। आथी एन आथी छूटवाने माटे पण सब्ता हश्रवण विधान कराना आविन शे। सूत उवाच एवं नगाह श्रवनो रुथरमे प्रकाश्यमाने रुषि बिस्तभायां। आश्चर्य वेकं समभूत दानें तदुच्यते संष्रुनो शाउनकत्वं। बक्तेप्स्तृतृतौत्वत्तरुणौकुर्वदेत्वाप्रेमईकरूपस्ः único। स्रेव्ण। गोविंद्थारे मुराये। नाथे लैन्आमानि मुहर्वदंते। थाम्चागतां। भागवत्ता प्रूषां। सुचार वेशांद द्रशुस्त दर्ष्याह कथं प्रविष्टा कथं आगतेयं मध्धि मुनी नामिति तरकयंतः उजुख कुमारा वचनुंत दानें कथार्त तो निष्पतिता धुनेयं एवंगिरस्स ससुतानिशम्य सनकुमारं निजगादनम्रा भप्तिरुवाचर भवत्पिरध्येव गृतास्निपुष्टा कलिप्रणष्टा पिकथारसेन क्वाहं तुतिष्थाम्यदुना प्रुवंतु ब्राह्मा इधंतांगिरमुचिरेतें भक्तेश गोविंदस्वरूपकर्त्री प्रेमैकतर्त्री भवरोगहंत्री साथ्वंचतिष्थस्वसुतैयसंष्रया निरंतरं वैष्णवमानसानी ततो पिदोशा करिजाई मेत्वां रष्टुन शक्ता प्रभवो पिलोगहं एवं तदा ज्ञावसरे पिभक्तिही तदा निशन्ना हरिदास चित्ते सकलगुवनमध्ये निर्वेनास्ते पिदन्याहा निवतते रुदियेशा श्रेहरे भक्ति रेकाः हरे रपिनि जैलोगं सर्करकातो विहाया प्रभिषते रुदित्नेशा बक्ति सोत्रो पनत्तह ब्रुमोध्यते किमधिकं महिमानम् देवं ब्रहात्म पस्य भूखिपा वगता गितस्य यत्सम्षया निगादिने लगते शुवक्ता श्रोटापे खुष्ण समताम लमान्य धर्माई शोत जी केजि शावनक जी जे समय सनकादी मुनिश्वर अप्रकारे सप्ताः श्रवण ने महीमान, श्रवण ना महीमाना वखाण करी रहा हता। इस अभामा एक महाना शर्य थयों, एहों तमने कोजो सांगणों, त्यां तरुनावस्ताने प्राफ्त न थाए, पोताना बन्ने पुत्रों ने साथे, विशुद्ध प्रेमस्वरबा भक्ति वारंवार, श्रीकष्ण गोविंद खरें, मुराई, खेनाथ, खेनारायन, खेवा देवादी, बगवान नामो न उच्छार्वन करती, कतस्मा त्यां प्रगट थाए गए, श्री भक्ति देवी महाराणे की ज़ए, बजा सद्ध स्यों जों, कि परमसुंदरी बग्ति राणी, भागवत न अर्थों न आभूशनों पहरीने, त्यां बदारी, भागवत न अ आप बग्ति देवी हम्णा हम्णास कथाना अर्थों माते निकल्यां छे, एमना अवाचन सांब्ली ने बग्ति ये पताना पत्रों सहीत, अत्यां द विनम्रथै ने सनत्कुमारों ने कहिं, बग्ति बोन्या हूं कळ योगमा नश्ट प्राय थाई गई हती, आपे कथाम्र नस्वरू प्रदान करना रा, आनन ने प्रेम न संपाधन करना रा, अने संसार रोग ने निर्मूर करना रा छो, आखि तमें धैर ये धारांकरी ने नित्य जिरंतर विष्णुना भक्तो ना रुदयमास निवास करो, आ कड़ योगना दोश बढले, सम्भक्र संसार पर प प्रास्तान काजिने अग्निया प्राप्तो ते त्यारे भक्ती तरतस भगवान ना भक्तो न अरुदयमास जैने बिराजमान थै, जेमना हरुदयमा एक मात्र शेहर ने भक्ती निवास करें छे, ये तिलोकी माँ अथ्यां तन निर्धन होवाचे ता आपन परम धन्या शे, निर्धन आपी तन्या हा, सकल भुवन माँ निर्धन होवाचे ता आपन तन्या लोको कोण चे, ये नहरुदयमा भक्ती देवी निवास करें, चारे राम राम पैसा नो शू थयो छोड़ने शी चिनता करवी, भन्यता शेमाँ चे, नारे नी भक्ती तो करें लो भक्ती ये वाके पैसा अल तो पैसा नी भक्ती थाए, भगवान भजन करें लो शीवाक्षन, कारण के आ भक्ती नी दोली थी बंधाय ने तो साक्षात भगवान पन पोताना परम धाम ने छोडी ने एन नहरुदयमा आवी ने निवास करें ले चे, भुलोक माई भाग, आ पन जी पता गोनो ना वर्णा नो एक व्यक्ती ना कवरा मा वे चे ए निर्गुन अनने निराकार होई एमा जातला गोनो रही चे बाकी एक मानस ना शरीर में आभवान भगवा जी एने तो निर्गुन निराकार मा भाज रहो पट शे ने अगाण को कि क्रिष्ण ुष्री में सभला गोनों को ना निर्गुन फैरम एक शरी तो निरासमा रहे चे फ्रती होई ठुंडू है, योना बैंने विश्रीर सुने भगवान शरी क्रिष्ण नी, और स्भ Het Childrenभो च पता शाड़े शॉति आहे बिजी सभी, अधि श्रीक्रिष्ण निर्च प्रभा ब तनम नाम प्रतियो ज्यायः श्री प्रुष्णार्पण्वत्तु